क्योंकि मुझे किसी चीज को लेकर कोई confidence नहीं है, लेकिन मेरे पास स्पष्टता है। अगर आप में सिर्फ confidence है तो आप जीवन में गलतियाँ ही करेंगे। आपको अपने confidence को खत्म करके स्पष्टता लानी होगी।
तो sadhguru, आपको इतना ज्यादा प्यार और सम्मान मिलता है, क्या आप में कभी दूसरों से श्रेष्ठ होने की भावना पैदा होती है?
अभी तो हाँ। देखिए, सवाल श्रेष्ठता की भावना, हीनता की भावना, गरीबी की भावना या धनी होने की भावना का नहीं है। अगर आपको कॉम्प्लेक्स है तो वो एक गंभीर समस्या है, है ना? चाहे वो किसी भी तरह का हो। कॉम्प्लेक्स का मतलब है आपने अपने बारे में कुछ मान रखा है और उस धारणा को इस तरह से ठोस बना लिया है कि आप जहाँ भी जाते हैं खुद को निपट मूर्ख साबित करते हैं। क्या मैं वैसा दिखता हूँ?
Hello?
क्या मैं ऐसा दिखता हूँ कि मैं आपके सामने खुद को निरा मूर्ख साबित कर रहा हूँ?
No <laughs> So
कोई कॉम्प्लेक्स नहीं, किसी भी तरह का नहीं,
ठीक है, लेकिन फिर हमारा confidence हर दिन बदलता रहता है, तो इस बारे में आपका क्या कहना है?
क्योंकि मुझे किसी चीज को लेकर कोई confidence नहीं है। मेरे पास स्पष्टता है। लोग सोचते हैं कि मेरे पास ज्ञान है। नहीं, मेरा सिर खाली है, इसीलिए इसे थोड़ा दिखाने लायक बनाने के लिए मैंने पगड़ी पहन रखी है। यह हमेशा पूरी तरह से खाली रहता है, लेकिन मेरे पास स्पष्टता है। स्पष्टता का क्या मतलब है? आप चीजों को वैसी ही देखते हैं जैसी वो हैं। ज्ञान का क्या मतलब है? आपके पास हर चीज के बारे में तयशुदा जानकारी है। अगर चीजें बदल गई हैं तो आप उन्हें वैसा नहीं देख पाएँगे जैसी वो हैं। ये अंधे होने के जैसा है। देखिए, लोग सोचते हैं कि उल्लू अंधे होते हैं। यह सच नहीं है। उनकी दृष्टि आपसे कहीं ज्यादा संवेदनशील होती है, लेकिन सूरज की रोशनी की वजह से वो अंधे हो जाते हैं, क्योंकि वो बहुत तेज होती है। जब रोशनी कम हो जाती है तो वो बहुत साफ देख पाता है। इसीलिए नहीं कि वो अंधा है, बल्कि इसलिए क्योंकि उसकी आँखें बहुत संवेदनशील हैं। तो यह महत्वपूर्ण है कि आप अपने जीवन में स्पष्टता लाएँ, जानकारी नहीं, क्योंकि जानकारी वो निष्कर्ष है जिसे आप इकट्ठा करते हैं। जानकारी तब ठीक है जब आप दुनिया में कुछ भौतिक या सांसारिक करने की कोशिश कर रहे हों, लेकिन जीवन के साथ नहीं। क्या यह सच है कि 12 साल की उम्र में आपको जो बात बिल्कुल सही लगती थी वो आज सच नहीं है? हाँ या ना? क्या आपको यकीन है कि अभी आपको जिस चीज के लिए लगता है कि यही सही है वो 3 साल बाद भी यही सही है होगी?
बिल्कुल भी नहीं।
आप ये जानती हैं तो आप जानती हैं कि आप गलत हैं।
हाँ या ना? तो आप जानते हैं कि आप वैसे भी गलत हैं तो फिर गलत बातों पर ज़ोर क्यों देना? वैसे अभी हम गलत हैं तो कम से कम थोड़ा थोड़ा और सचेतन होकर काम चलाएँ। अगर आपको पता है कि आप गलत हैं तो आप सावधानी से चलेंगे, है ना?
Hello?
लेकिन अगर आपको लगता है कि आप बिल्कुल सही हैं तो आप बेवकूफ़ी भरी चीज़ें करेंगे और दुनिया भर में गलतियाँ करेंगे। अगर आपको पता है कि आप ठीक से नहीं देख पा रहे हैं तो क्या आप सावधानी से चलेंगे या नहीं? अगर मैं आपसे एक अंधेरे कमरे में चलने को कहूँ, मान लीजिए कि हम सभी लाइटें बंद कर दें और कमरे को बंद कर दें, एकदम अंधेरा है। अगर मैं आपसे चलने को कहूँ तो क्या आप अचानक बहुत सतर्क और सचेतन नहीं हो जाएँगे कि आप कैसे चलते हैं? लेकिन जब लाइटें जल रही हो तो आप बेहोशी में चलते हैं, हर किसी से टकराते हुए। तो अगर आप हर पल ऐसे चलना सीख लेते हैं जैसे कोई लाइट नहीं है और आप हर चीज़ को पूरी सावधानी से देखते हैं, तब आपको जो साफ़ दिखता है, उससे आप गुजर जाते हैं। जो साफ़ नहीं दिखता, वहाँ आप हिचकते हैं। कुछ जगहों पर आप थोड़ा चांस लेते हैं। लेकिन अगर आप कॉन्फिडेंस से भरे हैं तो आप जीवन में गलतियाँ ही करेंगे। हम नहीं जानते कि आप कहाँ पहुँचेंगे और किसमें फंस जाएँगे। ज़्यादातर लोग अपने पेशे में, पारिवारिक हालातों, सामाजिक परिस्थितियों में इस तरह से फंसे हुए हैं कि वो सब ऐसे हो गए हैं। हाँ, मैं ये देखता हूँ कि सिर्फ़ बुज़ुर्ग ही नहीं, युवा भी ऐसे हो गए हैं। मेरे जीवन के अंत में मेरा क्या होगा? मेरे जीवन के अंत में मेरा क्या होगा? मैं रहस्य पहले ही बता चुका हूँ, आप मर जाएँगे।